ओंगंगर्पते नमः सभी देवताओं को निमंत्रण भेजे गए परंतु गरेश जी को निमंत्रण नहीं दिया कारण जो भी रहा हो अब भगवान विश्रू की बारात जाने का समय आ गया सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ विवाह शमारोह में आए उन सब ने देखा कि गरेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं तब वे आपस में चर्चा करने लगे कि क्या गरेश जी को नहीं नेवता है या श्वयम गरेश जी ही नहीं आए हैं सभी को इस बात पर आश्चर्य होने लगा तभी सबने विचार किया कि विश्रु भग्मान से ही इसका कारण पूछा जाए विश्रु भग्मान से पूछने पर उन्धों ने कहा कि हमने गरेश जी के पिता भोले नाथ महादेव को नेवता भेजा है यदि गरेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते तो आजाते अलग से नेवता देने की कोई आवश्यक्ता भी नहीं थी दूसरी बात यह थी की उनको सवामन मू, सवामन चावल, सवामन धी और सवामन लड़ू का भोजन दिन भर में चाहिए यदि गरेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पिना अच्छा भी नहीं लगता इतनी वारता कर ही रहे थे कि किसी एक ने सुझाव दिया यदि गरेश जी आभी जाएं तो उनको द्वार पाल बना कर बैठा देंगे कि आप घर की ख्याल रखना आप तो चुहे पर बैठकर धीरे धीरे चलोगे तो बारात से बहुत पीछे रह जाओगे यह सुझाव सबको पसंद आ गया तो विशुरू भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी वो ना क्या था कि इतने में गरेश जी वहाँ आप पहुचे और उन्हें समझाव उझाकर घर की रखवाली करने बैठा दिया बारात चल दी तब नारत जी ने देखा कि गरेश जी तो दरवाजे पर ही बैठे हुए हैं तो वे गरेश जी के पास गए और रुकने का कारण पूछा गरेश जी कहने लगे कि विशुरू भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है नारत जी ने कहा कि आप अपनी मूशक सेना को आगे भेज दे तो वह रास्ता खोद देंगे जिससे उनके वहन धर्ती में धस जाएंगे तब आपको सम्मान पुर्वग बुलाना पड़ेगा अब तो गरेश जी ने अपनी मूशक सेना जल्दी से आगे भेज दी और सेना ने जमीन पोली कर दी जब बाराद वहां से निकली तो रथो के पहिये धर्ती में धस गए लाग कोशिस करें परन्तु पहिये नहीं निकले सभी ने अपने अपने उपाय किये परन्तु पहिये तो नहीं निकले बलकि जगह जगह से तूट गए किसी की समझ में नहीं आ रहा था की अब क्या किया जाए तब तो नारत जी ने कहा आप लोगों ने गरेश जी का अपमान करके अच्छा नहीं किया यदि उन्हें मना कर लाया जाए तो आपका कारिय सिध्ध हो सकता है और यह संकर तल सकता है संकर भगवान ने अपने दूर नंदी को भेजा और वे गरेश जी को लेकर आए गरेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया तब कहें रत के पहिये निकले अब रत के पहिये निकल तो गए परंतु वे तूट फूट गए तो उन्हें सुधारे कौन पास के खेत में खाती काम कर रहा था उसे बुलाया गया खाती अपना काजय करने के पहले स्री गरेशाय नमह कहकर गरेश जी की बंदना मन ही मन करने लगा देखते ही देखते खाती ने सभी पहियों को ठीक कर दिया तब खाती कहने लगा की ही दिवताओं आपने शर्व प्रथम गरेश जी को नहीं मनाया होगा और नहीं उनकी पूजन की होगी इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया है हम तो मूरक अज्यानी हैं फिर भी पहले गरेश जी को पूजते हैं उनका ध्यान करते हैं आप लोग तो देवतागर हैं फिर भी आप गरेश जी को कैसे भूल गए अब आप लोग भगवान स्री गरेश की जय बोल कर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा ऐसा कहते हुए बारात वहां से चल दी और विश्रु भगवान का लच्मी जी के साथ विवाह शंपन कराके सभी सकुसल घर लवटाएं ही गरेश जी महाराज आपने विश्रु को जैसो कारज सारियो ऐसी कारज सब को सिद्ध कर जो बोलो गजानन भगवान की जय अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और हमारे चैनल भक्ती गाथा को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आल पर सेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद